पॉलिनॉमियल होता क्या है इस चैप्टर में आप लोग क्या क्या परहेंगे कि सारा हम इस वीडियो में आज डिसकस करें तो आओ चलो स्टार्ट करें अगर हम बात करें पॉलिनॉमियल होता क्या है तो पॉलिनॉमियल होता क्या है तो पॉलिनॉमियल algebraic expression होते हैं algebra को लिखने का एक तरिक्ता होता है जिसमें variable और coefficient होता है अभी देखो आप इससे समझेंगे देखे यहाँ पर एक polynomial लिखा हुआ है जो है 5x square plus 2y minus 7 अभी हमने definition में देखा कि polynomial में variable होते हैं और coefficient होता है तो variable क्या होता है a से लेके z तक a to z आपको कोई भी letter लिखा हुआ दिखेगा तो वो आपका variable होगा इस polynomial में यह x जो है और यह y यहाँ पर क्या है बच्चो वेरियेवल है x y यहाँ पर variable हो ठीक है coefficient वो होता है जो variable के साथ multiply हो रहा होता है तो यहाँ पर देखिए x square के साथ multiply हो रहा है 5 और y के साथ multiply हो रहा है 2 तो 5 और 2 यहाँ पर coefficient हो समझे इसके इलावा किसी किसी polynomial में वैसे आपको हर polynomial में दिखेगा बच्चीर होगा तो नहीं होगा है न एक नंबर होता है जिसके साथ कोई भी variable नहीं होता जब कोई variable नहीं है तो उसको हम कहते है constant अब यहाँ पर यह जो 2 है x की power 2 यह x का क्या है exponent अब उसके बाद ले देके इसमें रहे गया यह symbol जो plus और minus के symbol होते हैं इसे हम operator के तो देखो जैसे अगर हम एक equation लिखते हैं 4x square minus 3x plus 5 अब यहाँ पर x square और यह x क्या हो जाएगा बच्चो वेरियेवर हो जाएगा 4 और minus 3 यहाँ पर coefficient हो जाएगा 5 इस equation का constant होगा और यह वाला minus यह वाला plus यहाँ पर operator होगा, simple सा है यह polynomials के parts होगा अब देखो यह एक standard polynomial है, एक standard polynomial को लिखने का तरीका है इसे किस तरीके से लिखा जाता है तो an xn यहाँ पर यह जो red color से लिखे हुए portion है, यह आप लोगों का coefficient है और यह जो black color से लिखा हुआ portion है, यह आपका क्या है बच्चो? exponent है यह एक standard polynomial लिखने का तरीका होता है इसको देख के घवराना नहीं है इससे हमें कोई लेना देना नहीं है ठीक है? चलो अब हम पढ़ेंगे polynomials के types ठीक है? देखो, polynomial कई तरह के होंगे जो हमें हमारे syllabus में पढ़ना है हम उनकी बात करेंगे यह आपके mcq में एक्जाम में आसके ठीक है? सबसे पहले हमारे पास है zero polynomial देखो, zero polynomial हम उसे कहते हैं जिसके साथ कोई भी variable नहीं होता है ठीक है? जैसे यहाँ पे 5 हो गया इसके अलावा 4, minus 3 4, minus 4 है ना? के बाद 6 हो गया 74 हो गया, इन सबको हम क्या कहते है? zero polynomial क्योंकि यहाँ पे जो power होती है power यानि exponent क्या होता है? zero आगे हमारा next आता है constant polynomial constant polynomial हम किसे कहते है जब यही सारे words यही सारे letters अगर polynomial के form में यानि यह px के form में लिखा हुआ आ जाए तो इसको हम क्या कहेंगे? constant polynomial इसका मतलब क्या है कि यहाँ पे x है x है बट x की power क्या है? zero समझे? x की power zero का मतलब one हो जाएगा यानि वो five ही आ जाएगा इसको हम कहते है constant polynomial समझना बट्चों? एक सिर्फ five लिखा है बट इसमें x है ही नहीं यहाँ variable ही नहीं एक ऐसे लिखा हुआ है px की और यह five लिखा है इसका मतलब यहाँ पे variable है बट्चों समझो? कैसे है? x की पावर जीरो है और किसी की भी पावर जीरो क्या होता है one that is five इसलिए इसको यहाँ five लिखा लए पी x लिखा हुआ आ जाए है ना? मालो py लिखा हुआ आ जाए तो इसका मतलब वो five y की पावर जीरो है इससे polynomial को हम constant polynomial कहते हैं समझे? के लो next है हमारा linear polynomial linear polynomial हम उसे कहते हैं जहाँ पर जो degree of polynomial होगी वो क्या होगी बच्चो one यानि maximum power जो होगा variable का वो one होगा जैसे यहाँ पर देखो 3x प्लस one x की power यहाँ पर one है मतलब यह क्या है linear polynomial समझे में आया? अब आगे बात करें next हमारा आता है quadratic polynomial quadratic polynomial में जो degree of polynomial होती है बच्चो यह कितनी होती है 2 अब यहाँ पर देखो x की जो maximum variable की जो maximum degree हो 2 है इसको हम कहते है quadratic polynomial सेम ऐसे ही जब degree क्या हो जाए 3 हो जाए maximum degree 3 हो जाए यानि maximum power जब हमारा variable का 3 हो तो इसको हम कहते हैं cubic polynomial हमें 10th class में सिर्फ cubic polynomial तक पढ़ना है इससे आगे आप जब higher maths पढ़ेंगे तो वहाँ पर देखेंगे आई होप आपको polynomials की सारे टाइप clear हो गए हो आगे देखिए इसके बात जो हमें पढ़ना है हमें बेसिकली इस पूरे चैप्टर में हमारा पूरा फोकस रहेगा किस पे quadratic polynomial है देखो quadratic polynomial किसे कहते हैं वो मैंने अभी आपको बताया जब हमारे पास polynomial की degree 2 हो तो उसे हम quadratic polynomial कहते हैं यह जो है एक standard quadratic polynomial है एक standard quadratic polynomial को हम लिखते हैं ax square plus bx plus c जहाँ पे यह a 0 के equal नहीं होना चाहिए अगर a 0 के equal हुआ तो यह पूरा term 0 हो जाएगा फिर एक linear polynomial बन जाएगा इसलिए a 0 के equal नहीं होना चाहिए a, b और c यह तीनो constant यानि कोई न कोई number होने चाहिए अब देखो जब हम polynomial को solve करते हैं तो हमारे पास जो भी value आती है variable की जो भी हमारे पास variable की value आएगी उसे हम उस polynomial का 0 या फिर roots कहते हैं अब किस polynomial में कितने roots होंगे कितने zeros होंगे यह बताता है उसकी degree तो number of zeros क्या होता है तो degree of polynomial जैसे quadratic polynomial में बच्चों 2 होती है degree इसकी degree कितने होती है 2 यानि यहाँ पे x के two values निकल करके आएंगे इसको हम alpha और beta बोलेंगे फुरे chapter समझे थर्ट chapter में हम इस चीज़ को और जादा detail में परेंगे अब आगे हम बात करें तो यहाँ पे हम जब quadratic equation को solve करेंगे quadratic equation को solve करने के लिए हम यहाँ पे method यूज करेंगे यूज को निकालेगे अब देखे जैसे यह हमारा एक standard polynomial है ax square plus bx plus 6 यहाँ पे हमने एक example लिया है x square minus 5x plus 6 अब हम क्या करेंगे यह जो हमारा middle term होता है इसको हम split करेंगे कैसे split किया जाता है तो जो x square का coefficient होता है और जो constant होता है इसका हम multiply करते तो यहाँ पे 6 हो जाएगा अब हम इस 6 के ऐसे factor बनाते हैं जिसे या तो plus करके या minus करके हमारा middle term होता है तो देखो 3 to 6 अब हम यहाँ minus 5 चाहिए तो minus 3 minus 2 है ना तो यह 3 to 6 हो गया plus का उसके बाद 3 और 2 को हम minus minus plus करेंगे तो यह क्या जाएगा 5 अब जब हम इसको लिखेंगे तो देखो हमने इस minus 5 को split कर दिया कैसे 3x और 2x तो यह हो जाएगा हमारा x square इसे हमने split कर दिया 2x and 3x प्लस से अब यहाँ पे देखो x यहाँ भी है x यहाँ भी है हमने x को common ले लिए यहाँ x square यानि x दो बार था एक हमारा x रहे गया यह minus रहे गया और यहाँ से हमारा 2 रहे गया यहाँ से हमने minus 3 को common लिए दोनों जगा है यहाँ x बच गया बाहर minus है तो minus plus minus 3 to 6 यहाँ पे 2 रहे गया अब देखो x minus 2 दोनों जगा है फिर से हमने common ले लिए इधर से ये वाला x बच गया और यहां से ये माइनस 3 बच गया यानि यहां पे हमने split किया है middle term को यहां से हमारे पास x की दो value आए कि एक आएगा plus का 2, एक आएगा plus का 3 जब हम आगे और further solve करेंगे इसे कहा जाता है middle split term यहां पे alpha और beta x के 2 0 जो जाए जैसे अगर मैं अभी इसको और आगे solve करूँ तो यहां पे मेरे पास x minus 2 is equal to 0 होगा और यहां पे x minus 3 0 होगा यहां पे 2 minus इधर आएगा plus हो जाएगा यहां पे से 3 plus होगा इसको हम alpha बोल देंगे तो हमारा alpha 2 आजाएगा इसे हम beta बोल देंगे हमारा beta 3 आजाएगा खिलेर हुआ आगे देखो तो x की 2 value आएगी एक हमारी alpha होगी एक हमारी beta होगी तेकि सबसे important term है यहां पे हमारे relationship between zeros and coefficients जो हमारे zeros होते zeros क्या है जो अभी हमने x के 2 term निकाले alpha और beta और जो हमारे coefficient होते है coefficient क्या होते है हमारे a, b और c इनके बीच में क्या relation है अब हम वो देखेंगे तो देखिए हमें 2 relation करना है quadratic equation में 2 relation होते हैं और cubic equation में 3 relation होते हैं अब यहां पे हमें क्या करना है इन relations को पढ़ना है देखो समझो जब मैं एक quadratic equation अगर यहां लिखती हूँ तो quadratic equation हमारे पास क्या होता है ax square plus bx plus c is equal to 0 ठीक है यहाँ पे coefficient कौन-कौन सा होगे बच्चो a, b और c यह coefficient होगे यहाँ पे 0's क्या होगे जो इस x की value निकलेगी अभी हमने last slide पे देखा था x की 2 value निकलेगी एक होगा alpha, एक होगा क्या बच्चो बीटा, है नो तो x की जो यह दो values निकलेगी इसमें और हमारा जो coefficient होगा इसमें relation होगा जो relation होते हैं, एक होता है sum of 0, ठीक है यानि alpha plus beta का sum यह किसके equal होता है x का जो coefficient होगा यानि यह जो b होगा minus में हम लिसे लेते हैं, minus coefficient of x यानि b divided by coefficient of x square that is a, तो आपको exam में इतना नहीं लिखना है, आपको question solve करते टाइम सिर्फ इतना term लिखना है ठीक है product of 0's क्या होता है alpha into beta is equal to constant term that is c divided by coefficient of x square that is a, फिर हमें exam में इतना लिखना है जब हम आगी question को solve करेंगे exercise में, तब हम इसको बहुत सारा use करेंगे, आप लोगों को अपने आप यह याद हो जाएगा term सारे समझना है और हम वहाँ पर इसे proof करके भी देखेंगे बहुत सारे question में proof करने को भी jam में आता है तो हम इसे proof करके भी देखेंगे तो हम इसे proof करके भी देखेंगे आगे देखिए polynomial when 0's are given आपको पढ़ाया था, real number क्या होता है तो कोई भी real number के लिए जब हमारे पास उसके 0's यानि alpha और beta दे रखे हैं तो जो polynomial हम लिखेंगे कैसे लिखते है, x square minus sum of 0's into x plus product of 0 ठीक है, यह polynomial लिखने का तरीका होता है अब देखो, exam में हम इतना रंबा चोरा सा नहीं लिखेंगे exam में हम कैसे लिखेंगे exam में हम अपने polynomial को लिखेंगे px is equal to x square minus alpha plus beta देखो, यह sum of 0 ही जो ही तो है हम direct लिखेंगे, alpha plus beta into x plus alpha into beta that is product of 0 समझ भाया है बच्छो, तो कुल मिला करके यह हमारे इस पूरे chapter का introduction था, पूरे second chapter में हम लोगों को बस इतना ही पढ़ना है polynomials में इतना पढ़ेंगे हमारा यह पूरा चाप्टर complete तो देखे, introduction पूरा अच्छे से हो गया है आप लोग इस वीडियो को अच्छे से देखना, बढ़हां से समझना यहां पे जो भी terms बताएगे हैं जो formula बताएगे, इनको आप लोग अपने notebook में note कर लेना, ठीक है उसके बाद next video में हम लोग RDA सर्मा के questions को solve करें ठीक है, तो चलो मिलतें next class में वीडियो को देखने के लिए और हमें support करने के लिए thank you so much